आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazaar with Ayush. और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Reliance Industries के शेयर के बारे में। तो Reliance में आप देखेंगे काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही है पिछले कुछ सेशंस में, और फ्राइडे को भी दोस्तों ख़राब मार्केट में Reliance ने अपनी स्ट्रेंथ शो करी है। 2080 पे क्लोजिंग दी है फ्राइडे को, बारह रुपये साठ पैसे शेयर बढ़ा है, पॉइंट सिक्स वन परसेंट आपको शेयर में अपसाइड देखने को मिला है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरी बात करेंगे कि क्या अब Reliance फिर से अपनी स्ट्रेंथ शो करने जा रहा है और क्या अब Reliance में आपको एक रैली बनती हुई देखने को मिलेगी। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में मैं पूरा बताऊंगा, तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। तो देखिए Reliance की अगर बात करें तो Reliance ने फ्राइडे को काफ़ी इंटरेस्टिंग मूव दिखाया एंड 2100 के लेवल्स को इवेंचुअली क्रॉस भी कर दिया। इक्कीस सौ चार रुपये का इंटरडे हाई बनता है। बट उसके बाद आप देखते हैं तो जैसे ही शेयर में आपको एक थोड़ी सी गिरावट देखने को मिलती है, जो गिरावट आपको बिल्कुल मार्केट के जो प्रेशर क्रिएट हुआ था उसके कारण देखने को मिली, बट शेयर ने वापस से वो स्ट्रेंथ वापस से शो करनी चालू करी। और मुझे लगता है कि देखिए यहाँ से Reliance आपको काफ़ी बढ़िया मूवमेंट दिखाएगा और Reliance के अंदर अब बिल्कुल खरीदारी का बढ़िया मौका है और बढ़िया इंडिकेशन है। बिकॉज आप देखेंगे जो 1800 का इसने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाया है, पिछले अगर आप तीन महीने का चार्ट देखते हो तो तीन महीने में अपने लोएस्ट लेवल से शेयर फिर से रिकवर करके आपको ऊपर आता हुआ देखने को मिलेगा। जो लोएस्ट लेवल यहाँ पे टच किया था वो था करीबन अट्ठारह सौ पच्चीस रुपये के आसपास का, और जैसे ही उसको टच किया उसके बाद आप देखते हैं तो अपसाइड जो मूवमेंट देखने को मिला है आपको Reliance में कंटिन्यूटी में, वो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और यहाँ पर Reliance अब अपना जो एक रेजिस्टेंस है 2125 का, उसको तोड़ने की पूरी तैयारी कर रखा है। अब देखिए तीन महीने का चार्ट आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि जो रेजिस्टेंस था उसके बाद शेयर ने आपको घूमना चालू किया था और शेयर जो घूमा था देखिए 1825 तक आ चुका था लोअर साइड में। तो 2125 अब बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल आने वाला है, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस आने वाला है। जैसे ही इसको क्रॉस करता है वैसे शेयर आपको जाता हुआ देखने को मिलेगा 2200 के पार। पिछले छः महीने का चार्ट देखिए, जैसे इन लेवल्स को तोड़ देता है शेयर तो आपको एक देखने को मिलता है इसमें बहुत बड़ा अपसाइड, एक बड़ा ब्रेकआउट जो शेयर को 2200-2300 के आसपास ले जाता है। और यहाँ से जैसे ही इस ब्रेकआउट को दोस्तों कंफर्म करता है ये शेयर, वैसे ही यहाँ पे तेज़ी देखने को मिलेगी। और मुझे लगता है कि देखिए 2125 एक इंपॉर्टेंट लेवल है। और शेयर दोस्तों आप देखेंगे पिछले तीन चार महीने में काफ़ी ज़्यादा आपको गिरता हुआ देखने को मिला था, लेकिन अगर पिछले एक महीने की बात करूँ तो एक महीने में फिर से दोस्तों शेयर ने यू शेप रिकवरी दिखाने की पूरी कोशिश कर दी है। ये देखिए यू शेप रिकवरी दिखाई है। तो यहाँ से बिल्कुल आपको बने रहना है। जो लोअर साइड से अपसाइड आया है वो उसका फ़ायदा काफ़ी जनों ने उठाया। देखिए मैंने आपको हर लेवल्स पे कहा था कि Reliance में बाइंग करिए, अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस देखे होंगे तो। यहाँ पे देखिए मैं कहता हूँ कि यहाँ से भी खरीदारी करके चलिए, यहाँ पे कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली Reliance के अंदर। मार्केट की बात करें तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा मार्केट अभी आपको डेंजरस लगेगा, थोड़ा सा कॉशियस वहाँ पे आपको रहना है, बिकॉज अभी निफ्टी ने देखिए फिफ्टीन थाउजेंड के नीचे की क्लोजिंग दी है। तो अगर यहाँ पे मार्केट में थोड़ी बहुत डिप आती है तो बिल्कुल उसका फ़ायदा उठाएं और Reliance को ही ले, क्योंकि Reliance अब अपना एक कंसोलिडेशन का बड़ा ब्रेकआउट देने वाला है और यहाँ पे Reliance में बने रहना है। पिछले पाँच दिन में देखेंगे तो पिछले पाँच दिन के अंदर शेयर ने आपको करीबन एक परसेंट की तेज़ी दिखाई है और यहाँ पे जो तेज़ी है दोस्तों वो मोस्टली शेयर ने अपने लोअर लेवल से काफ़ी बढ़िया रिकवरी करके दिखाई है। और अगर यहाँ से देखिए Reliance को, जैसा आपको मैंने कहा 2125 जैसे ही तोड़ता है, यहाँ पे एक clear cut and confirm breakout होगा और वो 2200 से आकर तेईस सौ रुपये के आपको लक्ष्य देखने को मिलेंगे Reliance Industries के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं शेयर के टेक्निकल्स के ऊपर और फिर सपोर्ट बताऊंगा, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या है नीचे का। अगर मार्केट भी कुछ में आपको गिरावट देखने को मिलती है तो Reliance अपना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कहाँ पे लेगा। तो अगर हम टेक्निकल्स में देखें तो आखिरी मिनटों में भी आप देखेंगे तो शेयर में एक आपको सेलिंग प्रेशर बनता हुआ देखने को मिला है। Thirteen sell three buy, oscillators neutral है बट मूविंग एवरेजेस दोस्तों स्ट्रॉन्ग सेल रिकमेंड कर रहे हैं विद इलेवन सेल थ्री बाय। अगर ये पूरे दिन का देखूं तो पूरे दिन में आप देखेंगे कि वो सेलिंग प्रेशर एक बाइंग में कन्वर्ट था, बट आखिरी मूवमेंट्स पे आके आपको शेयर में जो गिरावट देखने को मिली वो बुरा सेलिंग प्रेशर था, जहाँ पे लोग ने लोगों ने अपने देखिए पोजीशंस को हल्का किया है। तो यहाँ पे यहाँ पे आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। अब रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस क्या दे रखा है, रेजिस्टेंस दे रखा है दोस्तों 2094, मंडे को इसने क्रॉस किया। 2126 देखिए जो एग्जैक्टली आपको रेजिस्टेंस बताया वो का वो यहाँ पे दे रखा है 2125 का, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस होने वाला है। जैसे ही क्रॉस करेगा यहाँ पे एक बढ़िया तेज़ी देखने को मिलेगी। Then 2175 एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, इसको भी क्रॉस कर देता तो फिर बाईस सौ रुपये तो कंफर्म हो ही जाएगा शेयर। तो यहाँ पे सपोर्ट क्या दे रखे हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है दोस्तों जानना सपोर्ट। सपोर्ट दे रखा है first two zero four five, two zero two seven and nineteen seventy eight। अब इंपॉर्टेंट आपको बता देता हूँ कि दो हज़ार पचास, टू ज़ीरो फाइव ज़ीरो जो ये लेवल है, अगर इसके ऊपर ये बने रहता है और अगर ये भी एक बार टूट जाए तो 2025, अगर इन दोनों लेवल्स के ऊपर ये बने रहने में कामयाब हो जाता है तो मैं आपको कह सकता हूँ कि शेयर में आपको कुछ ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। ये इतनी गिरावट देखने को मिल सकती है बिकॉज आपको मार्केट में थोड़ा सा अभी आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे यहाँ पे अगर यहाँ पे थोड़ी बहुत भी गिरावट होती है तो बिल्कुल आपको एंट्री लेने का बढ़िया मौका मिलेगा। और Reliance में अपसाइड अब मुझे लगता है कि वापस से इसका पोटेंशियल जो है वो वापस से आ रहा है और जो आपने रिकवरी देखी है इसके लोअर लेवल से वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो यहाँ पे Reliance के अंदर बाइंग करनी है सीएमपी पे, या फिर अगर आप थोड़ा बहुत वेट करें तो अगर ये आपको 2050 2025 तक मिलता है तो बिल्कुल बाइंग करनी है। target रखना है दोस्तों यहाँ से मुझे लगता है तेईस सौ रुपये तक का देखने को मिल सकता है for time frame of one month, यानी मार्च के एंड तक। और जो एस एल यानी स्टॉप लॉस मेंटेन करना है दोस्तों वो करना है यहाँ से आपको करीबन 2025 का। और अगर नीचे खरीदते हैं तो 2000 का भी लेकर चल सकते हैं। तो 2000 के स्टॉप लॉस के साथ आप बने रहें और मुझे लगता है कि यहाँ से Reliance काफ़ी बढ़िया अपसाइड मूवमेंट दिखाएगा और Reliance एक काफ़ी बढ़िया पिक हो सकती है फॉर नेक्स्ट मंथ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना, तो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी करिएगा। Thank you friends for watching this video.